नाग और नागिन नाग वन्स होता है यानि जिसमें व्यक्ति पुरुस महिला या नाग कुल या नाग वन्स या नाग राजा होते हैं जहां लोग रहते हैं जो स्रेश्ट लोग हैं अच्छे लोग हैं उनको नाग कहा जाता है और जो हाती की सून की तरह बेल होती है या हाती की सून की तरह बहुत बात में जब भासा पाली संस्कारित की गई और बहुत बात में यह चरन हुआ कि सप्प को भी नाग कहने लगे। जो चांद मिंदू होता है आँख के उपर लगता है और जो आधा रह लगता है वो पाली में नहीं होता है। इसलिए सप्प का बाद में सर्प और साप बन गया। नाग शहर और गाउं थे वो नहीं बदल पाए। इसलिए उनका इत्यास ऐसा का ऐसा सुरक्षित रहा खास तोर से पाली भासा के अंदर थोड़ा सा अगर ध्यान लगाएंगे और थोड़ा सा भी अगर देखेंगे तो आपको नागों की पूरी हिस्ट्री मिल जाएगी ज चाहते हैं कि अनंत नाग में जो राज था पूरा-पूरा जो जम्मू कस्मीर के अंदर है वहां से 12 नाग राजा निकले हैं जो एक सेस नाग या वासु की नाग या बहुत सारे जो नाग रटाजा हैं उनके आते हैं नाम आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगे ये जो नाग वंस चला रहा है नाग वंस क्योंकि मुशलिंद एक नाग राजा था और मुशलिंद ने जब भग्नमान बुद्ध ने विपस्टना की तपस्चा की तो उसने उनको छत्रचाय दी और वो तुफान से और जो वहां वर्सा हो रहे थी बारिस हो रहे थी उससे जो प्रितिक चन्न है वो यही है कि मुशलिंद राजा जो पाच सील मानते थे वो उनकी रक्षा करने के लिए पूरी तरह से तयार थे और उनने उनकी रक्षा भी किये अगर हम हाती की बात करते हैं जब नाग का मतलब हाती होता है तो नागवन जो होता है जिसमें हाती रहते हैं उसको नागवन बोलते है नागदंत का मतलब है कि नाग की हड़ी यानि दास से बनी हुई जो खुंटी है उसको नागदंत बोला जाता है नाग दीप, नाग बल और नाग बला नाग दीप का मतलब है जहां नाग रहते हैं ये जाफना को बुला जाता है जो सीहल दीप है जो आज का सीलन का है या सीलोन है उसका जो उत्री भाग है उसको जाफना बोलते हैं बहुत हाती पाजाते थे उसलिए उसको नाग दी बोलते हैं नाग बल का मतलब है जिसमें हातियों जैसा बल हो और नाग बला का मतलब है जिसकी सूंड जो लता इतनी मोटी और तगड़ी है जो बेल है, जो हातियों की सूट की तरह मजबूत है, उसको नाग बला बोला जाता था अगर हम बात करते हैं कि नाग मनुस्य थे, स्रेश्ट मनुस्य थे तो नाग राजा हैं, नाग लोक हैं, नाग मालवक है नाग मालवक और नाग मालविका जो तरण इस्त्री होती है नाग वंसियों की यूवक होता है यंग होता है उसको नाग माडवक बोलते हैं ये कहानियों में भी आता है माडवक और जो माडविका होती है नाग माडविका यानि नाग वंसियों की नाग राजाओं के परिवारों में जो तरणी होती है जो नव रहते थे उस जगे का नाम था नगर और इस नगर से ही नागरिक्ता बना है और इस नगर से ही विमान नागरन बना है जो हम नागरिक्ता बोलते हैं या नाग सहर बोलते हैं या नगर बोलते हैं वो इसी नाग से बना हुआ है यानि नाग लोग जहां रहते थे उसको नगर ब तो वहाँ जो लोग रहने वाले हैं, वो सारे सारे नाग लोग हैं, इसलिए उसको नगर बोलते हैं, नगर सही नगरपाली का बना है, और जो नाग है, यानि जो नाग है, उसके बहुत सारे चिन्न मिलते हैं, जो शेहर मिलते हैं, यसे नाग लोई है, नाग तुर है, नागा लेंड है नंगला है नागल है नागोर है, नागापट्तम है नागपूरम, नागर कोईल नागापटी नागर हवेली, अनन्त नाग और नागा लेंड नाम का तो एक राज्ज जै है ही जो आप सब जानते है नागों की एक भासा भी है यानि लिपी भी है जो जिसको देव नागरी बोलते है देव नागरी का मतलब है ऐसा कोई नाग है जो पंसील को जानता था देव था और रू माने होता है जो अवाज आती है जिसको हम अवाज सुरू में जो बच्चा करता है अटरिंग करता है उसको रू बोलते हैं तो नाग मुनी है, नाग इंद इद है, नाग इसी है, जिसको नाग इश्वर बोलते हैं या नाग मुनी बोलते हैं या नाग मनी, नेगी है, नाग मुनी है, सेस नाग, नाग अज्जुन है, नाग देव है, नाग सेंथेर है, ये सारे के सारे जो नाम है, ये सारे के सारे नाम उ जो है बहुत प्रमुख है नागाओं का जहां वो पंच सील का उससा मनाते थे इसको नाग पंच सीलंग बोलते हैं या नाग पंच में बोलते हैं जहां नाग लोग सारे सारे बनाते हैं एक बात बहुत ध्यान देने की है कि साप कभी भी दूद नहीं पीता मगर नाग पीता ह नाग जो मनुस्य है वो दूद पीता है इसलिए लोग नाग को दूद पलाते थे ताकि वो बलिष्ट रहें साप दूद नहीं पीता है क्योंकि रेप्टाइल जो होते हैं जो सरकने वाले जीव होते हैं अगर वो दूद पीएंगे तो वो मर जाएंगे और उनके अंदर नागों का एक फेस्टिवल रहा है जहां नाग लोग अपना पुरा एकसाइज करते थे और उनको दूद पलाया जाता था नाग इक्षधारी भी होते हैं सांप कोई इक्षधारी नहीं होते हैं क्योंकि सांप तो एक रेप्टाइल है एक सरकने वाला जीव है मगर नाग जो होते हैं वो इक्षधारी होते हैं आपने नाग और नागिन दोनों सुना है क्योंकि एक परिवार के अंदर स्रेष्ट प पुरुस्वी होते हैं इसलिए नाग और नागिन दोनों साथ चलते हैं जोड़े में चलते हैं मगर साप कभी जोड़े में नहीं चलते हैं क्योंकि साप अलग होता है आपने साप सुना होगा मगर साप को नागिन से जोड़ दिया है कहते हैं पिच्छर आती है तो उसमें नागिन की तरह होता है, जबकि ये क्या होता है, नाग और नागिन होते हैं और ये एक्षाधारी होते हैं, एक्षाधारी का मतलब है कि ये अपनी एक्षाओं को अधिकार रखते हैं, अपनी एक्षाओं पर अधिकार रखते हैं, इसलिए उनको एक्षाधारी नाग और एक् पड़ा है और वो साब कोई नाग कहने लगे और नाग वंसियर हो गए मगर जो नाग है और जो नागिन है उसकी एक कहवत बड़ी मसूर है चाहें तो यह किदवन्ती है कि वो अपने दुस्मन को कभी नहीं भूलता यानि नाग और नागिन अपने दुस्मन को हमेशा याद रखते हैं और हमेशा अपना बड़्ला लेने के लिए त्यार रहते हैं यह नाग और नागिन की खास बात होती है हो सकता है यह किदवन्ती हो, हो सकता है यह सच है जैसा कि किदवन्ती हो कहानियों में है और सच भी हो सकता है ये नागों की पूरी कहानी है भारत पूरा नागों से भरा पड़ा हुआ है धन्यवाद हुआँ झाल झाल झाल